Hello everyone, welcome back to Gtech poly. दोस्तों, हम surveying फर्स्ट की स्टडी कर रहे हैं, जो कि पॉलीटेक्निक के सिविल इंजीनियरिंग के फोर्थ सेमेस्टर का एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है और आज इसका ये लेक्चर नंबर थ्री है। इससे पहले हम इसके दो लेक्चर कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें कि हमने इसका सबसे पहला चैप्टर introduction कंप्लीट कर लिया था। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल पर surveying फर्स्ट के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां पर जाकर के पिछले दोनों लेक्चर्स को देख सकते हैं। आज के इस तीसरे लेक्चर में हम आज नया chapter, chapter number second chain surveying start करेंगे। चेन को हिंदी में हम जरीब कहते हैं, इसलिए इसको हिंदी में जरीब सर्वेक्षण भी कहते हैं, ठीक है। तो इसका आज ये part-1 है। अगर बात करें हम chain Surveying में कौन-कौन से टॉपिक्स की स्टडी करेंगे, तो ओवरऑल इसमें हम इन आठ टॉपिक्स को पढ़ने वाले हैं। तो एक बार सबसे पहले हम इसके टॉपिक्स को देख लेते हैं। सबसे पहले टॉपिक में हम पढ़ेंगे definition of chain Surveying, यानी चेन सर्वे की परिभाषा के बारे में पढ़ेंगे। दूसरा टॉपिक हमारा रहेगा यहाँ पर principles of chain Surveying, यानी चेन सर्वे के कौन-कौन से प्रिंसिपल होते हैं, इसके सिद्धांत को हम समझेंगे। तीसरे टॉपिक के अंतर्गत हम पढ़ेंगे equipments required for chain surveying, यानी chain Surveying के लिए आवश्यक उपकरण के बारे में पढ़ेंगे, जिनमें कि हम मेन मेन इंस्ट्रूमेंट, ये पांच आपके सामने लिखे हुए हैं, इक्विपमेंट कह दीजिए या इंस्ट्रूमेंट कह दीजिए, इन पांचों को डिटेल में स्टडी करेंगे। इसके अलावा और जो इंस्ट्रूमेंट है उनके आपको नाम बता दिए जाएंगे, जिनमें सबसे पहला इक्विपमेंट हम चेन के बारे में पढ़ेंगे, चेन किसे कहते हैं, चेन के टाइप देखेंगे, ठीक है, काफ़ी डिटेल में स्टडी करेंगे चेन के बारे में। Then after फिर हम टेप के बारे में पढ़ेंगे, सभी टाइप के टेप यहाँ स्टडी करेंगे हम। तीसरा हम इसमें एरो के बारे में पढ़ेंगे, एरो का दूसरा नाम मार्किंग पिन भी होता है, ठीक है। चौथा हम पढ़ेंगे रेंजिंग रॉड और पांचवा पढ़ेंगे ऑफसेट रॉड। इस तरह से पांच इक्विपमेंट ये हैं। इसके अलावा कुछ और इंस्ट्रूमेंट है तो जिन्हें हम चौथे टॉपिक के अंतर्गत पढ़ेंगे, जिसका नाम है instrument for ranging right angle lines, यानी हम राइट एंगल लाइंस के लिए जो हमारे उपकरण होते हैं, समकोण पर लाइन खींचने के लिए जो उपकरण होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, जिनमें हम तीन मेन इंस्ट्रूमेंट को पढ़ेंगे। ओपन क्रॉस स्टाफ पढ़ेंगे, इसमें ऑप्टिकल स्क्वायर पढ़ेंगे और फ्रेंच क्रॉस स्टाफ। इन तीन इंस्ट्रूमेंट के बारे में पढ़ेंगे जिनके द्वारा हम राइट एंगल पर कोई लाइन खींचते हैं। इसके बाद हमारा पांचवा टॉपिक रहेगा रेंजिंग ऑफ surveying, यानी सर्वे के द्वारा रेंजिंग करते हैं, जिसमें हम डायरेक्ट रेंजिंग पढ़ेंगे, इनडायरेक्ट रेंजिंग पढ़ेंगे, आर्बिट्रेरी रेंजिंग पढ़ेंगे, इस पांचवें टॉपिक के अंतर्गत देखेंगे, ठीक। और छठा टॉपिक हमारा रहेगा ऑफसेट्स, ठीक है। ऑफसेट हम कैसे डालते हैं, कैसे कहते हैं ऑफसेट, कितने टाइप के होते हैं ऑफसेट, ऑब्लिक ऑफसेट क्या होता है, सब कुछ इसमें स्टडी कर लेंगे। Then after सातवां टॉपिक है हमारा terms used in chain surveying. Chain surveying के अंतर्गत कुछ महत्वपूर्ण पदों की हम स्टडी करेंगे, जिसमें हम देखेंगे बेस लाइन क्या होती है, टाई लाइन क्या होती है, चेक लाइन क्या होती है। तो सर्वे की बहुत सारी लाइंस की स्टडी करेंगे इस सातवें टॉपिक के अंतर्गत। Then after लास्टवां टॉपिक हमारा ये न्यूमेरिकल बेस है, जिसमें हम एरर के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे एरर के बारे में कि एरर किसी भी रॉन्ग चेन को यूज करने के कारण किस तरह की एरर होती है एंड इसका करेक्शन हम कैसे करेंगे, ठीक है। ये आठवें टॉपिक के अंतर्गत पढ़ेंगे। तो एक बार ही आप लोग इन टॉपिक्स का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम एक एक करके सभी टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए इनको हटाते हैं और सबसे पहली हेडिंग आप लोग लिख लीजिए, Chain Surveying की डेफिनेशन, परिभाषा। ठीक, मैं आपको स्टार्टिंग में बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर हम दोनों लैंग्वेज में स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे बोर्ड पर काफ़ी अच्छे से एक एक टॉपिक को, यहाँ बोर्ड पे मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। देन आफ्टर थ्योरी जितनी होगी उसको स्लाइड में आपको शो कराएंगे एंड जब आपका ये लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद टेलीग्राम पर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ भी मिल जाएगा। जो नोट्स आपको स्लाइड में शो होंगे उसी का कंप्लीट पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगा। बाकी आप समझने पर ज़्यादा फोकस करना, ठीक है। आपसे हम थ्योरी को पहले नहीं लिखेंगे, उसमें टाइम बहुत वेस्ट होता है। आपको स्लाइड में शो कराएंगे और लास्ट में पीडीएफ भी दे देंगे और यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे, ठीक, समझना अच्छे से। सबसे पहले देखेंगे हम Chain Surveying. तो आप लोग हेडिंग लिख लीजिए Chain Surveying, हिंदी में जरीब सर्वेक्षण। अब Chain Surveying होता क्या है, ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। मैं आपको बिल्कुल, आप जब भी इस टॉपिक को पढ़ें, चेन सर्वे पढ़ें, खुद को आप फील्ड पर इमेजिन करना, जैसे कि आप किसी फील्ड पर सर्वे वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो जैसे आपके पास ये कोई ग्राउंड है, ध्यान से समझना, ये क्या है, ये ज़मीन है जहाँ पर आपको सर्वे वर्क करना है, ठीक है। ये ग्राउंड हो गया। सबसे पहला काम क्या होगा, आप इस ग्राउंड में कंट्रोल पॉइंट कुछ लेंगे। कंट्रोल पॉइंट का मतलब हो गया, क्या करेंगे आप इसमें, आप इसमें कुछ स्टेशन मार्क कर लेंगे, ठीक है, इस तरह से, ऐसे ऐसे, इस तरह से, ठीक है। हमने यहाँ पर कुछ कंट्रोल पॉइंट मार्क कर लिए, हमें इस इन कंट्रोल पॉइंट्स को आपस में मिलाना, इन्हें हम हालांकि स्टेशन कहते हैं। अब धीरे धीरे चीज़ों को समझते चलेंगे। हमने यहाँ पर इन सभी लाइंस को मिला दिया, ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। इसको मिला दिया इससे, इस पॉइंट से इसको मिला दिया, इस पॉइंट से इसको मिला दिया, फिर इससे हमने इसको मिला दिया, देन आफ्टर इन दोनों को मिला दिया ऐसे, ठीक है, सीधी लाइन से मिलाएंगे। सुनते रहिएगा, डेफिनेशन आपको बिल्कुल इजीली क्लियर हो जाएगी, बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको समझाऊंगा चीज़ों को, ये ठीक इस तरह से। तो हमारे यहाँ पर क्या मिल गया, ये हमने यहाँ पर इसके अंदर एक क्या कर लिया, एक क्षेत्र हमने निर्धारित कर लिया कि हमें इसके अंदर surveying करना है, चेन सर्वे। अब सबसे पहली चीज़ क्या है, सबसे पहली चीज़ है जब हमने ये स्टेशन मार्क किए थे, इनको नाम दे सकते हैं, जैसे मैं point A B C D क्या दे रहा हूँ, A B C D E, इस तरह से ये हमने स्टेशन लिए हैं। अब इन स्टेशंस के बीच की जो हम दूरी नापेंगे, क्या करेंगे, चेन सर्वे में हम करते क्या हैं, जैसे एक स्टेशन ये, दूसरा ये है, तीसरा ये, जो हम कंट्रोल पॉइंट लेते हैं इनको स्टेशन बोलते हैं, ठीक है। अब इन स्टेशंस के बीच की हम दूरी नापते हैं, तो इस दूरी को हम नापते किसके द्वारा हैं, हम नापते हैं चेन के द्वारा, चेन के द्वारा या फिर टेप के द्वारा।
चेन के द्वारा या टेप के द्वारा हम इन दूरियों को नापेंगे, इन पॉइंट्स के बीच की दूरी। जैसे हमने यहाँ से यहाँ तक चेन रख करके इन सभी दूरी को नाप लिया या फिर टेप की हेल्प से नापा। हम कर क्या रहे हैं यहाँ पर, हम दूरी को मेजर कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक की दूरी नाप रहे हैं, मतलब हो गया हम लीनियर मेजरमेंट कर रहे हैं। कैसा मेजरमेंट कर रहे हैं? लीनियर मेजरमेंट, यानी चेन और टेप द्वारा द्वारा हम क्या करते हैं, ओनली ओनली लीनियर मेजरमेंट करते हैं, लीनियर मेजरमेंट। ठीक, इसको हिंदी वाले बच्चे भी समझ सकते हैं, केवल केवल रेखिक या रेखीय माप, रैखिक माप, समझ पा रहे हैं। इसमें केवल हम कैसे कर, क्या करेंगे, ओनली लीनियर मेजरमेंट करेंगे। क्या हम चेन के द्वारा या टेप के द्वारा कोई भी कोण मेजर कर सकते हैं? हम कोई भी एंगल मेजर नहीं कर सकते इसके द्वारा, इसीलिए हम Chain Surveying में एंगुलर मेजरमेंट नहीं करते, एंगुलर मेजरमेंट, ठीक है, एंगुलर मेजरमेंट, इसको हम इंग्लिश हिंदी में कहते हैं कोणीय माप। ध्यान रखेंगे आप लोग, हम कोणीय माप नहीं करते, ठीक है, कोणीय माप नहीं लेते, नहीं लेते, ठीक है, कोणीय माप नहीं लेते हैं। पॉइंट वाइज समझते चलना चीज़ों को। अब यहाँ से आपको इन दोनों पॉइंट की हेल्प से क्या होगी, डेफिनेशन क्लियर होगी। हम क्या करते हैं, हम Chain Surveying में, Chain Surveying में या फिर लिखिएगा क्या, आ, जब किसी भी भूमि का या भू क्षेत्र का यानी किसी भी ग्राउंड का सर्वे चेन और टेप द्वारा ओनली लीनियर मेजरमेंट लेकर के किया जाता है तो उसे हम Chain Surveying कहते हैं। क्या कहते हैं? Chain Surveying कहते हैं। Chain Surveying में एंगुलर मेजरमेंट नहीं लेते। यहां तक सभी को समझ आ रहा है, डेफिनेशन सभी को क्लियर है। मैंने क्या डिफाइन किया, मैंने बोला कि जब किसी भी ग्राउंड का, जैसे ग्राउंड है ना, जब हम किसी भी ग्राउंड का ग्राउंड का सर्वे चेन और टेप द्वारा ओनली लीनियर मेजरमेंट लेकर करते हैं, केवल रैखिक माप लेकर करते हैं, तो उसे हम Chain Surveying कहते हैं। और Chain Surveying में हम एंगुलर मेजरमेंट नहीं लेते, ठीक। इसके अलावा और क्या करते हैं, ये समझ आ गया इतना। और समझिए, देखिए अगला पॉइंट, इसमें कुछ पॉइंट वाइज मैं इसलिए समझा रहा हूँ, हमारी मेंटलिटी थोड़ी अच्छी हो जाती है याद करने को चीज़ों को पॉइंट वाइज, ठीक है। अगली चीज़ समझिए, हमने क्या किया, यहाँ पर अपना ग्राउंड निर्धारित कर लिया, ये वाला हमने लीनियर मेजरमेंट ले लिया, एंगुलर नहीं लेते। अब क्या करेंगे, ये जो हमने लीनियर मेजरमेंट किया, ग्राउंड बनाया, अब इसको आपस में सटे हुए ट्रायंगल्स में बांट देंगे। यहाँ से ट्रायंगल बना देंगे आपस में सटे हुए। ट्रायंगल कैसे बनाएंगे, आप ट्रायंगल बना ले, बनाने के लिए देखिए एक लाइन आप सपोज यहाँ से यहाँ खींच दो, ऐसे इनको मिला दो आपस में, लाइक डेट आपने यहाँ से यहाँ तक खींच दी एक लाइन, ठीक है, ये वाली। और क्या कर सकते हैं आप, और आपने एक यहाँ से लेकर के कंट्रोल पॉइंट बना दीजिए लाइक डेट। आपने यहाँ से एक इस पे लाइन खींच दी, एक यहाँ खींच दी लाइन, एक यहाँ खींच दी लाइन, ऐसे आपने आपस में सटे हुए कई सारे ट्रायंगल बना लिए। इसको आप इससे मिला दीजिए तो ट्रायंगल बन जाएगा इस तरह से, ठीक है। आपने यहाँ पर क्या कर लिया, ये ट्रायंगल्स में बांट लिया। जैसे एक ट्रायंगल ये हो गया, दूसरा ट्रायंगल ये, तीसरा ये, चौथा ये, पांचवा ये, इस तरह से आपने चार पांच ट्रायंगल बना लिए जो कि आपस में सटे हुए हैं, ठीक है। तो हम करते क्या है, हम करते हैं इसमें जो ग्राउंड होता है हमारा, इस ग्राउंड को आपस में सटे हुए ट्रायंगल्स में बांट लेते हैं। और ये जो ट्रायंगल्स होते हैं, ये ट्रायंगल्स वेल कंडीशन ट्रायंगल होने चाहिए। कैसे ट्रायंगल होने चाहिए? Well condition triangle, triangle angles, ठीक है। हिंदी में कहते हैं इसको सुआकारीय, सुआकारीय। वेल मतलब अच्छा जिनका आकार हो, सुआकारीय त्रिभुज, सुआकारीय त्रिभुज वेल कंडीशन ट्रायंगल में बांट लेते हैं, वेल कंडीशन ट्रायंगल में बांट लेते हैं। अब ये जो वेल कंडीशन ट्रायंगल होते हैं, सुआकारीय त्रिभुज होते हैं, ये कैसे त्रिभुज होते हैं? तो यहाँ हमने कोई भी ट्रायंगल बना रखा है। सपोज हम यहाँ से एक ट्रायंगल निकाल लेंगे बाहर, जिसका आकार देखने में लगे त्रिभुज जैसा है। एक मैंने ये बनाया और दूसरा मैंने आपके सामने ये बना दिया, ये, ये बना दिया। तो इनमें से आप देख के, हालांकि ये भी ट्रायंगल है, ये भी ट्रायंगल है, तो आप यहाँ से देख के मुझे बता सकते हैं कौन सा ज़्यादा अच्छे आकार का त्रिभुज लग रहा है आपको। ये वाला अच्छे आकार का त्रिभुज लग रहा है। ये क्यों नहीं लग रहा? क्योंकि इसका ये जो एंगल है ना, ये बहुत ज़्यादा एंगल हो गया। तो यहाँ पर एक कंडीशन होती है, वेल कंडीशन ट्रायंगल की एक कंडीशन है। वो कंडीशन क्या है कि वेल कंडीशन ट्रायंगल में इसका जो प्रत्येक कोण है ना, ये वाले एंगल जो है, ये वाले, इनका ईच एंगल, प्रत्येक कोण मतलब हो गया ईच एंगल, इनके जो ईच एंगल है वो 30 डिग्री से तो कम नहीं होने चाहिए, 30 से ज़्यादा होना चाहिए और 120 डिग्री से कम होना चाहिए। समझ पा रहे हैं? इनके प्रत्येक कोण, ये वाले जो एंगल है, ये किसी भी हालत में 30 डिग्री से तो कम ना हो और 120 डिग्री से ज़्यादा ना हो, यानी 30 से 120 के बीच में जब लाई करेंगे तो उस केस में हम क्या बोल देंगे, जो हमारा ट्रायंगल बनेगा वो वेल कंडीशन ट्रायंगल होता है। तो Chain Surveying में हम ग्राउंड को क्या करते हैं, आपस में सटे हुए ट्रायंगल्स में बांट लेते हैं और ये ट्रायंगल्स वेल कंडीशन ट्रायंगल्स होते हैं, यानी सुआकारीय त्रिभुज होते हैं। वेल कंडीशन ट्रायंगल वे ट्रायंगल होते हैं जिनमें कोई भी एंगल 30 डिग्री से कम नहीं होना चाहिए और 120 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। 30 डिग्री से लेकर 120 डिग्री तक होना चाहिए। हालांकि 30 डिग्री के बराबर हो सकता है, 120 के बराबर हो सकता है, लेकिन 30 से कम और 120 से ज़्यादा किसी भी हालत में नहीं होना चाहिए। यहाँ तक बोलिए, सभी को क्लियर है चीज़ें?
इतना समझ आ रहा है। इसका एक और पॉइंट समझ लीजिए, लास्ट पॉइंट Chain Surveying में। ये सारे पॉइंट आपको लिखने हैं, मैं जस्ट अभी आपको शो करा दूंगा स्लाइड में, वहां से देख के लिख लीजिएगा आप, ठीक। अब अगली चीज़ हम क्या करते हैं इसमें Chain Surveying में हम और क्या करेंगे आगे, हम यहाँ पर अगर कोई भी ऑफसेट ले रहे हैं, ये डायग्राम सभी को समझ आ गया ना, आपको समझाने के लिए था, आपको डेफिनेशन में डायग्राम बनाने की आवश्यकता नहीं है, फिर भी आप बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं अपनी सुविधा के लिए, ठीक। अब आगे देखिए हम क्या करेंगे, हम इसमें कुछ ऑफसेट डालते हैं। क्या डालते हैं? ऑफसेट, ऑफसेट्स। ऑफसेट को हिंदी में खसके कहते हैं, खसके। तो जो हम खसके डालेंगे, जहां तक पॉसिबल हो खसके हम 90 डिग्री के एंगल पर डालते हैं। खसके का मतलब क्या होता है, जैसे आपने सपोज यहाँ पर कोई रोड बना रखा है, यहाँ आप क्या बना रहे हैं, कोई भी सड़क बना रहे हैं ये वाली, और इस सड़क के आसपास कोई भी आपका पॉइंट आ गया, लाइक that, यहाँ पर कोई कुआं आ गया, क्या आ गया, कुआं, वेल आ गया कोई, और आपको इस सड़क से दिखाना है ये वेल कितनी दूरी पर है, तो आपको क्या ध्यान रखना है, जहां तक भी पॉसिबल होगा हम 90 डिग्री पर ऑफसेट डालेंगे, मतलब 90 डिग्री के एंगल पर यहाँ पर लाइन खींचेंगे इस तरह से। कितने डिग्री पर खींचेंगे, 90 डिग्री पर। यहाँ देख पा रहे हैं हम 90 डिग्री पर। तो जो इन्हें कहते हैं हम साइड वाले जो डायमेंशन लेते हैं ना, इनको हम ऑफसेट कहते हैं, खसके कहते हैं। खसके डाल करके इसकी दूरी मेजर कर रहे हैं हम, तो ये 90 डिग्री पे होने चाहिए जहां तक पॉसिबल हो। हालांकि ऑब्लिक ऑफसेट भी होते हैं, उन्हें इंक्लाइन भी बनाते हैं हम, लेकिन जितना संभव हो आप क्या करेंगे 90 डिग्री पर ही खसके डालेंगे। और ये जो पॉइंट होंगे, ये वाले पॉइंट, ये पॉइंट किसी भी हाल में यहाँ से यहाँ तक की जब हम दूरी लेंगे तो ये वन चैन, वन चैन और टेप, वन चैन और टेप से अधिक दूरी पर नहीं होना चाहिए, से अधिक से अधिक दूरी पर नहीं होना चाहिए, ठीक है। वन चैन और टेप से अधिक दूरी पर नीचे, मतलब कहने का क्या है, जब हम इसको मेजर करें यहाँ से यहाँ तक की दूरी को, हमारे पास कोई चेन है, सपोज 20 मीटर की चेन है, तो उस 20 मीटर की चेन से एक ही बार में ये दूरी मेजर हो जानी चाहिए। ऐसा नहीं है कि हमने क्या किया, ऑफसेट ले लिया बहुत दूरी पर, यहाँ सड़क है और यहाँ ऑफसेट ले रहे हैं, हमने इसके ऊपर चेन रखी, पता चला चेन हमारी एक चेन इतनी बड़ी थी, यहाँ से यहाँ तक की चेन खत्म हो गई और अभी ऑफसेट आपका आगे रह गया, फिर उठा के दोबारा नाप रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, हम जो डिस्टेंस लेंगे, कोई भी पॉइंट कंसीडर करेंगे, ऐसा पॉइंट कंसीडर करेंगे कि हम उस पॉइंट की अगर लेंथ लेते हैं तो वो जो लेंथ होगी वन चेन और वन टेप से अधिक दूरी पर नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये कुछ पॉइंट्स थे जो मैंने आपको यहाँ पर Chain Surveying के बारे में डिस्कस किए हैं। उम्मीद है आप सबको ये समझ आए होंगे। तो इतने ही पॉइंट इसमें लिखे हुए हैं। अब मैं Chain Surveying की डेफिनेशन आपको स्लाइड में शो कर रहा हूँ, इसमें देख देख के आपको एक एक पॉइंट को बारीकी से लिखना है। जो आपको मैंने यहाँ पर समझाया है वही सब इसमें लिखा हुआ है, यहाँ से देख करके आप लोग नोट्स बनाइएगा, ठीक है। टेक्निकल टर्म्स यहाँ पर इंग्लिश में लिखे हुए हैं तो आप इंग्लिश में लिख सकते हैं, बाकी मैंने बोर्ड पर आपके साथ साथ हिंदी में भी लिख दिया सभी टर्म्स को, आप यहाँ से भी हिंदी में नोट डाउन कर सकते हैं। उम्मीद है आप सबको Chain Surveying की डेफिनेशन क्लियर हो गई होगी, यानी पहला टॉपिक हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसको रफ करके सेकंड टॉपिक की ओर मूव करते हैं, और जिसका नाम है आ, principles of chain surveying. ठीक है, तो इसको हटाते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर देखते हैं दूसरा टॉपिक। चलिए अब इसको हटाते हैं और अब समझते हैं सेकंड टॉपिक। तो अब सेकंड हेडिंग लिख लीजिए सभी लोग, second heading principles, principles of chain surveying, chain surveying. ठीक है, हिंदी में आप लोग कह सकते हैं जरीब, जरीब सर्वेक्षण के सिद्धांत। ठीक है, जरीब सर्वेक्षण के सिद्धांत। Chain Surveying के प्रिंसिपल कौन कौन से हैं, एक एक करके इसमें कुछ लगभग छह प्रिंसिपल्स हैं Chain Surveying में। हालांकि हमने बेसिक प्रिंसिपल ऑफ surveying जब पढ़ा था पहले चैप्टर में केवल दो प्रिंसिपल थे। पहला था work from whole to part, यानी हम संपूर्ण से और खंड की ओर कार्य करते हैं, और दूसरा प्रिंसिपल था कि हम आ, कोई भी नया पॉइंट जब लोकेट करते हैं तो कम से कम दो रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में उसकी लोकेशन हम बताते हैं। इस तरह से हमने दो बेसिक प्रिंसिपल पढ़े थे किसमें, surveying के फर्स्ट चैप्टर में। यहाँ पर वे दोनों प्रिंसिपल तो होंगे ही होंगे, इसके अलावा चार पांच पॉइंट्स और हैं इसमें जो Chain Surveying के प्रिंसिपल को निर्धारित करते हैं, जिसमें कि पॉइंट वाइज आप लिखना इस तरह से। जैसे पहला पॉइंट इसमें लिखना आप माप, माप मतलब मेजरमेंट। ठीक, हेडिंग बना बना के लिखना Chain Surveying के प्रिंसिपल में। Chain Surveying में हम पहला प्रिंसिपल क्या पढ़ रहे हैं, माप के बारे में पढ़ रहे हैं, मतलब मेजरमेंट। तो हम आप सभी को अभी अभी बताया था मैंने, Chain Surveying में हम कैसा मेजरमेंट करते हैं, ओनली लीनियर मेजरमेंट करते हैं, ओनली लीनियर मेजरमेंट। ठीक है, हिंदी में आप क्या कह सकते हैं, केवल रैखिक माप लेते हैं, केवल रैखिक माप, रैखिक माप ली जाती हैं। और जितना पॉसिबल हो इन हम ये जो लीनियर मेजरमेंट है इस मेजरमेंट को हम ओनली हॉरिजॉन्टल प्लेन में करते हैं, क्षैतिज समतल पर करते हैं। कैसे प्लेन में करते हैं, हॉरिजॉन्टल प्लेन में, हॉरिजॉन्टल प्लेन में। ठीक है, हॉरिजॉन्टल प्लेन में करते हैं मतलब क्षैतिज समतल पर करते हैं। तो पहला पॉइंट आप सबको समझ में आ गया। पहला पॉइंट क्या है हमारा, सभी नाप रैखिक होते हैं और क्षैतिज समतल पर लिए जाते हैं। ये मेजरमेंट के बारे में हो गया पहला पॉइंट। मैं एक एक करके सभी पॉइंट को समझा दूं, फिर आपको साथ में थ्योरी पार्ट है स्लाइड में दिखा देंगे। ठीक है, अब इसका पहले पॉइंट के बाद दूसरा पॉइंट देखिए। दूसरा पॉइंट हमारा इसमें रहेगा सर्वेक्षण ढांचा। क्या रहेगा, सर्वेक्षण ढांचा।
ढांचा मतलब जो हम सर्वे करेंगे इसमें, उस सर्वे की स्ट्रक्चर किस तरह की रखेंगे, ठीक है। Surveying स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर कह दो या फ्रेम कह दो, फ्रेम ज़्यादा अच्छा रहेगा। Surveying फ्रेम के बारे में है दूसरा प्रिंसिपल। दूसरा प्रिंसिपल क्या है? Surveying frame. तो जस्ट अभी मैंने आपको बताया था सर्वेक्षण का ढांचा हम कैसा रखते हैं, इसमें हम आपस में सटे हुए ट्रायंगल्स में बांट लेते हैं इसको। और ट्रायंगल्स कैसे होने चाहिए? Well condition triangle, well condition triangle, well condition triangles यानी सुआकारीय, सुआकारीय त्रिभुज, सुआकारीय त्रिभुजों में हम इनको बांट लेंगे, ठीक है। और वेल कंडीशन ट्रायंगल की मैंने प्रॉपर्टी आपको बताई थी, इनका प्रत्येक एंगल 30 डिग्री से ज़्यादा होगा, 120 डिग्री से कम होगा, ठीक है। बराबर भी दिखा सकते हैं, वैसे तो कम और ज़्यादा दिखाते हैं अधिकतर केस में, यानी यानी कि 30 डिग्री से अधिक और 120 से कम होना चाहिए, 30 से कभी भी कम नहीं होना चाहिए और 120 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए किसी भी केस में। ये वेल कंडीशन ट्रायंगल इसका फ्रेम रहेगा, ठीक है। तो दूसरा पॉइंट भी समझ गए आप। दूसरा पॉइंट क्या है? सर्वेक्षण, यानी संपूर्ण सर्वेक्षण को आपस में सटी हुई त्रिभुजों में बांटा जाए और जहां तक संभव हो यह त्रिभुज कैसे होने चाहिए? वेल कंडीशन होने चाहिए, ठीक है। ये मैं आपको उसमें जो स्लाइड में शो कराऊंगा ना, वहां से थ्योरी साथ में रीड भी कर रहा हूँ, यहाँ समझते चलिए, लास्ट में फिर आपको कंप्लीट स्लाइड दिखा देंगे। दो पॉइंट समझ गए आप, मेजरमेंट भी समझ गए आप, surveying का फ्रेम भी समझ गए किस तरह का रहेगा। तीसरा जो पॉइंट रहेगा हमारा वो रहेगा क्या? महत्वपूर्ण बिंदु। तीसरा पॉइंट क्या रहेगा? तीसरा पॉइंट होगा महत्वपूर्ण बिंदु, महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण बिंदु, ठीक है। महत्वपूर्ण मतलब होता है इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट बिंदु मतलब पॉइंट्स। अब इसमें जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे ना, उनको हम सर्वे लाइन के पास में ही दिखाएंगे, जहां तक पॉसिबल हो, यहां तक पॉसिबल हो important points, important points chain line के नियर रखे जाते हैं, चेन लाइन के, चेन लाइन, चेन लाइन के नियर, नियर मतलब पास, चेन लाइन के पास रखे जाते हैं, रखे जाते हैं, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे, जैसे कि हमने अपना जो फ्रेम बनाया लाइक that, ये हमारा कोई भी आ, surveying का स्ट्रक्चर था जहाँ पर हम surveying कर रहे हैं इस तरह का कोई भी, और हमने इनको क्या किया, आपस में सटे हुए ट्रायंगल्स में बांट दिया था इस तरह से। सपोज हमने यहाँ पर इनको क्या किया, आपस में सटे हुए ट्रायंगल्स में बांट दिया। तो अब यहाँ पर जैसे कोई भी कुआं आ रहा है, लाइक यहाँ कुआं आ गया, कोई भी पेड़ आ रहा है, कोई भी पेड़ आ गया यहाँ, ठीक है, कुछ भी आ रहा है, तो ये जो आपके ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इन्हीं को हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बोलेंगे। जो वस्तुएं हैं ये इस चेन लाइन के लगभग पास होनी चाहिए, इतनी पास कि हम एक ही चेन से नाप दें। ये भी आपको बताया था पीछे, वन चेन और वन टेप से अधिक दूरी पर ये नहीं होने चाहिए, तो ये आपको जस्ट अभी मैंने बताया था। तीसरा पॉइंट हो गया महत्वपूर्ण बिंदु। तो इसकी थ्योरी में लिखा है त्रिभुजों की भुजाएं इस प्रकार चुनी जाएं कि क्षेत्र के सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इनके पहुंच में आ जाएं। मतलब हम जो त्रिभुज की भुजाएं लेंगे ना, इस तरह से लेंगे कि जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे वो इनके पहुंच में आ जाए, मतलब चेन लाइन के बिल्कुल पास में रखे जाते हैं पॉइंट्स। ये हमारा तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया, सभी को समझ आ रहा है। अगला है हमारा इसमें चौथा रहेगा कार्य प्रगति। चौथा क्या रहेगा हमारा? चौथा है कार्य प्रगति। कार्य प्रगति मतलब हो गया work, work progress, work progress. Work progress का मतलब क्या है, हम कार्य का प्रोग्रेस किस तरह से करेंगे, ठीक है, इसके बारे में समझेंगे। कार्य का प्रोग्रेस हम किस प्रकार से करेंगे। तो आप सबको ये पढ़ाया जा चुका है ऑलरेडी पहले ही, क्या कि जो हम वर्क करते हैं, वर्क कहाँ से कहाँ तक करते हैं, वर्क फ्रॉम या working from, working from whole to part. कैसे करते हैं, होल टू पार्ट करते हैं, यानी संपूर्ण से अंश की ओर कार्य करते हैं, संपूर्ण से अंश की ओर, अंश की ओर कार्य, ठीक है। संपूर्ण से अंश की ओर कार्य करेंगे मतलब कोई भी हमारा क्या है, बड़ी सी स्ट्रक्चर है, उसको छोटे छोटे ट्रायंगल्स में बांट करके हम सर्वे करते हैं ताकि एरर हमारी कम हो, सर्वे वर्क में एरर कम हो, इसलिए। तो ये पॉइंट भी आप लोगों को उम्मीद है समझ में आ गया होगा। तो इसकी थ्योरी में लिखा था सर्वेक्षण कार्य क्षेत्र की सीमाओं से अंदर की तरफ, यानी work from whole to part बढ़ाया जाए, इस तरह से इसमें थ्योरी पार्ट लिखा हुआ है, बाकी आप यहाँ से समझ सकते हैं। ये शॉर्ट में आपको पॉइंट समझाए जा रहे हैं जिससे आपको चीज़ें इजीली याद हो जाएं। अगला देखिए पांचवा पॉइंट इसमें क्या है। पांचवा जो पॉइंट हमारा वो क्या है, वो है उत्तर दिशा। उत्तर दिशा, उत्तर दिशा, उत्तर दिशा मतलब नॉर्थ डायरेक्शन, नॉर्थ डायरेक्शन। तो जस्ट अभी आप सबको क्या बताया था कि Chain Surveying में हम एंगुलर मेजरमेंट नहीं करते, एंगुलर मेजरमेंट नहीं करते, एंगुलर मेजरमेंट नहीं करते, यानी कोणीय माप हम इसमें नहीं लेते हैं। लेकिन परंतु हम क्या करेंगे, जब हम मैप बनाएंगे कोई भी ड्राइंग शीट पर, जब हम किसी भी ड्राइंग शीट पर, ड्राइंग शीट पर मैप बनाते हैं, क्या बनाते हैं, मैप, तो इसमें हम क्या करते हैं, नॉर्थ डायरेक्शन जरूर शो कराते हैं, नॉर्थ डायरेक्शन, नॉर्थ डायरेक्शन अवश्य दिखाते हैं, अवश्य शो कराते हैं, ठीक है, नॉर्थ डायरेक्शन हम अवश्य शो कराते हैं, ये चीज आपको याद रखनी है सभी को, समझ पा रहे हैं ना। नॉर्थ डायरेक्शन के बारे में पॉइंट आप क्या लिखेंगे, थ्योरी में लिखा है जो आपको दिखाएंगे जस्ट अभी। किसी रेखा का कोणीय मापन आवश्यक नहीं है, परंतु आरेखन कार्य की नक्शे पर सेटिंग के लिए क्षेत्र की उत्तर दिशा यानी कि नॉर्थ लाइन अवश्य ज्ञात कर लेनी चाहिए। तो ये चीज़ इसमें हो गई, यानी हम क्या बताएंगे यहाँ पर, इस पॉइंट के अंदर क्या लिखेंगे, एंगुलर मेजरमेंट करना आवश्यक नहीं है, बट ड्राइंग शीट पर हम मैप बनाने के लिए नॉर्थ डायरेक्शन अवश्य शो कराते हैं या फिर नॉर्थ लाइन अवश्य खींचते हैं। ठीक, ये हो गए पांच। छठा पॉइंट, छठा पॉइंट हमारा खसके के बारे में है, खसका। छठा जो पॉइंट है हमारा किसके बारे में, खसके, मतलब इंग्लिश में ऑफसेट कह सकते हैं आप, इंग्लिश में ऑफसेट। तो ऑफसेट के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, जहां तक पॉसिबल हो 90 डिग्री पर हम ऑफसेट डालते हैं। कितने पर, 90 डिग्री पर हम खसके डालते हैं। और खसके का जो पॉइंट होगा वो आपका एक चैन और टेप से अधिक लेंथ पर नहीं होना चाहिए, ये आपको ऑलरेडी बताया जा चुका है। तो इसकी थ्योरी में यही आपको लिखा है, जहां तक संभव हो खसके समकोण यानी 90 डिग्री पर डाले जाएं और जांच रेखा से कोई भी ऑब्जेक्ट यानी बिंदु एक चैन और टेप लंबाई से अधिक दूर नहीं होना चाहिए। जस्ट पीछे वाला ही पॉइंट आएगा इसमें खसके वाले में। तो आपको ये समझ आ गए छह पॉइंट। सातवां जो पॉइंट है, सातवां पॉइंट, सातवां पॉइंट यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। सातवां पॉइंट, सातवां पॉइंट वही रहेगा आपका कि हमें कोई न्यू बिंदु की लोकेशन बतानी है, नया पॉइंट, नए बिंदु, ठीक है, हिंदी में लिखा है नए बिंदु, नए बिंदु मतलब न्यू पॉइंट, न्यू पॉइंट्स। तो जब हम कोई भी न्यू पॉइंट बताएंगे, किसी भी न्यू पॉइंट की लोकेशन, ये भी मैंने आपको पहले चैप्टर में बताया था न्यू पॉइंट का निर्धारण हम कैसे करते हैं। जैसे मैं ये मैं मिटा दूं इधर का, समझ गए होंगे आप लोग इन चीज़ों को, ठीक है। मैं इसको हटा रहा हूँ यहाँ से और यहाँ बता देता हूँ। जैसे मुझे कोई भी न्यू पॉइंट की लोकेशन बतानी है, लाइक that हमें एक पॉइंट ए है ये वाला, ये दूसरा पॉइंट बी है, ये दोनों पॉइंट पहले से नोन है, ये ज्ञात है पॉइंट, और हमें सी पॉइंट कोई भी ये वाला दिखाना, ये न्यू पॉइंट है, न्यू पॉइंट, इसकी हमें लोकेशन बतानी है। तो हम किसी भी न्यू पॉइंट की लोकेशन कैसे बताते हैं, पहले से ज्ञात दो रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में बताते हैं। हमें ये दोनों पॉइंट ज्ञात हैं पहले से, इनके बीच की दूरी भी पता है। तो हम क्या करेंगे, इस ए पॉइंट से सी तक की दूरी और बी पॉइंट से सी तक की दूरी मेजर कर लेंगे, किसकी हेल्प से, चैन और टेप की हेल्प से। और हम इस नए पॉइंट की लोकेशन बता देंगे कि नया पॉइंट ए पॉइंट से इतनी दूरी पर है, बी पॉइंट से इतनी दूरी पर है। एंगल बताएं तो आप बता सकते हैं ए पॉइंट से इसका एंगल इतना बन रहा है, बी से एंगल इतना बन रहा है, ठीक है, सब कुछ आप बता सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान क्या रखना, नए पॉइंट की लोकेशन बताने के लिए हमें मिनिमम दो रेफरेंस पॉइंट पहले से ज्ञात होने चाहिए, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग ये चीज़ समझ आ रही है। तो इसमें जो थ्योरी का पॉइंट है ये लिखा है, क्षेत्र में किसी नए बिंदु की स्थिति कम से कम दो पूर्व ज्ञात निर्देश बिंदुओं यानी टू रेफरेंस पॉइंट से प्रेक्षण द्वारा निर्धारित की जानी चाहिए। ये सातवां पॉइंट था। तो ये सभी पॉइंट मैंने आपको डिस्कस कर दिए हैं। उम्मीद है आप सबको ये पॉइंट्स समझ में आए होंगे। अब मैं आपको सभी पॉइंट्स को स्लाइड में शो कर रहा हूँ, आप स्लाइड में देख देख करके इन सभी पॉइंट्स को रीड आउट कर सकते हैं, लिख सकते हैं। ये जो स्लाइड है हिंदी में है, इंग्लिश वाले बच्चे टेक्निकल टर्म्स को आपके सामने बोर्ड पर लिखा है, यहाँ से देख करके लिख लीजिएगा, ठीक है। समझ आ गया सभी को ये? तो हिंदी वाले बच्चे स्लाइड से लिखेंगे कंप्लीट करने के लिए थ्योरी को, इंग्लिश वाले बच्चे भी स्लाइड से लिख सकते हैं, लेकिन टेक्निकल टर्म्स को यहाँ से देख लीजिएगा बोर्ड पर, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग इसका, ठीक है। स्लाइड में कुछ ही टाइम के लिए शो कर रहा हूँ तो उसको पॉज करके तब लिखा करें आप, ठीक है। इसको हटाते हैं और अब देखते हैं तीसरा टॉपिक। चलिए इसको हटाते हैं, चलिए समझते हैं तीसरा टॉपिक, जरीफ सर्वेक्षण के लिए उपस्कर यानी equipments required for chain surveying. Chain surveying के लिए कौन कौन से इक्विपमेंट्स की आवश्यकता होती है इसके बारे में देखेंगे। तो यहाँ पर मैंने सभी इक्विपमेंट्स के नाम पहले लिख दिए हैं, दोनों लैंग्वेज में ये नाम मैंने लिखे हैं। इनमें से कुछ तो ऐसे हैं जिनको हम डिटेल में पढ़ेंगे, कुछ के बारे में ओरली सिर्फ आपको बता देंगे कौन सा इंस्ट्रूमेंट किस काम में आता है, कैसा होता है, ठीक है। सबसे पहला हम इसमें चैन, चैन को हमें डिटेल में पढ़ना है, हिंदी में इसको जरीफ कहते हैं, ठीक। दूसरा फीता है टेप, टेप को भी हमें डिटेल में पढ़ना है। तीसरा है सुआ, यानी कि हिंदी में तीर कहते हैं इसको, एरो या फिर मार्किंग पिन, इसको भी पूरी डिटेल में हम पढ़ेंगे। चौथा हमारा संरेखण दंड होता है, रेंजिंग रॉड कहते हैं इसको, इसे भी हम फुल डिटेल में पढ़ेंगे। खसका दंड या अंतरलंबन दंड यानी ऑफसेट रॉड, ऑफसेट रॉड को भी हम डिटेल में पढ़ेंगे। हो सके तो इनके टेक्निकल टर्म्स हैं, सभी को इंग्लिश में याद कीजिएगा, हिंदी वाले बच्चे हों या इंग्लिश वाले, आपके लिए इजी रहेगा, ठीक है। इन सभी टर्म को इंग्लिश में आप ज़्यादा अच्छे से याद कर पाएंगे। इसके बाद छठा है हमारा यानी खूंटी, पैग हो गया। अगला कास्ट हथौड़ा यानी मेटल, सॉरी मलेट जो होता है, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा छठा हो गया। इसके बारे में बहुत डिटेल में नहीं पढ़ना, आपको बता देंगे। पैग मतलब खूंटी, खूंटी को हम गाड़ते जाते हैं और आगे मेजरमेंट करते जाते हैं, ठीक है। तो वो आपको बताएंगे आगे, समझ पा रहे हैं, इनके बारे में समझा देंगे, बाकी बहुत डिटेल में आपको नहीं पढ़ना होगा। अगला है साहुल। साहुल सब जानते हैं, प्लम्बॉब होता है जो राजमिस्त्रियों के पास होता है। आप सबने इसकी शेप देखी होगी, ऐसा होता है ये, एकदम कोन की शेप का होता है इस तरह से। इसमें ऊपर एक धागा बंधा रहता है और इससे हम क्या करते हैं, लेवलिंग करने के लिए, जैसे हमें इस दीवार के सहारे लटका देते हैं, हम देख लेते हैं हमारी दीवार लेवल में है या नहीं। सेम यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसमें भी चैन सर्वे में भी हम यूज करेंगे। जब रेंजिंग रॉड या पैग्स हम लगाते हैं तो उस पर क्या करेंगे, प्लम्बॉब डाल के देखते हैं कि वो लेवल में है या नहीं, ठीक है। इसके बाद प्लम्बॉब के बाद अगला हम देखेंगे इसमें झंडियाँ, यानी कि इसमें झंडियों का यूज किया जाता है। झंडी मतलब फ्लैक्स का, फ्लैक्स का यूज हम इसलिए करते हैं ताकि हमें कहीं भी कोई दूर स्टेशन है, बीच में वहाँ पर क्या है, कुछ ऑब्स्ट्रकल आ रहे हैं, कुछ भी, जैसे झाड़ियाँ हो गई बहुत सारी, हम किसी खेत में जा कर के सर्वे कर रहे हैं कहीं पे, वहाँ झाड़ियाँ हैं, जंगल टाइप का इलाका है, तो वहाँ पर अगर हमें अपना रेंजिंग रोड जब हम स्टेशन पर गाड़ते हैं वो दिखाई ना दे, इसलिए हम रेंजिंग रोड में फ्लैग लगा देते हैं ताकि हम दूर से देख सकें कि हमारा स्टेशन वहाँ पर है, ठीक है। तो ये फ्लैग क्या करते हैं, स्टेशन की पहचान कराने के लिए होते हैं। अगला हम इसमें लाइन रेंजर देखेंगे, यानी संरेखण यंत्र होता है एक। इसके बाद ये 90 डिग्री वाले आ गए, अब खुला गुनिया, ओपन क्रॉस स्टाफ, प्रकाशीय गुनिया, ऑप्टिकल स्क्वायर और फ्रेंच क्रॉस स्टाफ। इसके बाद लास्ट में फील्ड बुक, यानी कि फील्ड बुक का यूज क्या होगा, इसमें हम सर्वे की डिटेल को फिल करते हैं इस बुक के अंदर, तो इसी को हम फील्ड बुक कहते हैं। क्षेत्र पंजी, यानी फील्ड की जितनी भी डिटेल है उसको एक किताब में नोट करते जाते हैं, वही हमारी फील्ड बुक होती है। ये हर सिविल इंजीनियर के पास आपको मिलेगी फील्ड बुक, जिसमें फील्ड का डेटा फिल करता है, ठीक है। तो उम्मीद आपको ये सब समझ आ रहे होंगे। चेन सर्वे में हमें इतने सारे इक्विपमेंट्स की आवश्यकता होती है, इन सबको एक एक करके डिटेल में हम स्टडी करेंगे। तो अब हम अगले लेक्चर से स्टार्ट करेंगे चेन से पढ़ना, ठीक है। आज पहला लेक्चर था बेसिक introduction था, आपको रूबरू कराना था इस चैप्टर से, इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे, और स्टार्टिंग के दो टॉपिक हमने डिटेल, डिटेल में कवर कर लिए। अब कल के लेक्चर से हम स्टार्ट करेंगे चैन से, पहले चैन पढ़ेंगे, फिर चैन के टाइप्स देखेंगे, टेप पढ़ेंगे, एरो पढ़ेंगे, सारे कुछ जितने इक्विपमेंट्स हैं एक सिंगल लेक्चर में आपको सारे इक्विपमेंट्स में आपको समझा दूंगा काफ़ी डिटेल में। इसके बाद फिर नए टॉपिक से नए लेक्चर से स्टार्ट करेंगे। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले लेक्चर में। तब तक अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, ताकि इससे अगला लेक्चर भी आपको नोटिफिकेशन के थ्रू आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो मिलते हैं बहुत जल्द अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।